हम लोग संस्कृत में संस्कृत के सातवें नंबर चैप्टर को पढ़ रहे थे, जिसका नाम है नीति श्लोका, जो कि एक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण चैप्टर है, क्योंकि इस चैप्टर से प्रत्येक वर्ष सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव में बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो सब्जेक्टिव क्वेश्चन वाला प्रश्न तो हम आपको पूरा कंप्लीट करा दिए थे। यदि आप लोग नहीं देखे हैं तो पिछला दोनों वीडियो देख लीजिएगा, जिसमें पूरा हिंदी में अर्थ और पूरा किताब में दिया गया पूरा सब्जेक्टिव क्वेश्चन हम आपको कंप्लीट कराए हैं। तो यदि आप लोग नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएगा, आप लोग जरूर देख लीजिएगा। और आज के इस वीडियो में हम आपको इस चैप्टर का पूरा वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यानी कि महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्न बताएंगे जो आपके परीक्षा में पूछे जाएंगे। तो बस आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखिएगा, ताकि एक एक प्रश्न का उत्तर आप लोग भली भांति जान सके। और कोशिश करिएगा कि नीचे लाइव चैट या कमेंट में एक एक प्रश्न का उत्तर भी बताते चलें। जैसे ही हम प्रश्न पढ़ेंगे आप लोग नीचे इसका जवाब बताते चलिएगा, ताकि आप लोगों को भी यह यकीन हो जाए या फिर आप लोगों को भी यह पता चल जाए कि कितने अच्छे तरीके से हमारा यह चैप्टर कंप्लीट हुआ है। तो चलिए बिना समय गवाए हम लोग शुरू करते हैं, लेकिन उसके पहले यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आगे के भी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए सबसे पहला नंबर प्रश्न का उत्तर बताइए। बिल्कुल सही सही जवाब देना है, क्योंकि अंत में हम आपसे जरूर पूछेंगे कि कितने प्रश्न का सही जवाब आप लोग बता पाए, इसलिए कोशिश करना है कि एक भी प्रश्न का उत्तर गलत ना हो पाए। चलिए पहला नंबर प्रश्न का सही जवाब आप लोग बताइए कि नीति श्लोक का पाठ किससे संकलित है। संकलित कहने का मतलब होता है कि यह जो पाठ है नीति श्लोका, यह कहां से लिया गया है। तो हम आपको बताए थे कि यह महाभारत के उद्योग पर्व से लिया गया है, जिसका नाम है विदुर नीति, यानी पहला का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए दूसरा नंबर प्रश्न कह रहा है कि नीति श्लोका पाठ किस ग्रंथ से लिया गया है। बताइए महाभारत से लिया गया है कि रामायण से लिया गया है कि काव्य मीमांसा की मेघदूतम से। बताइए दूसरा का सही जवाब कौन सा होगा। तो आप लोग को अभी हम बताएं कि यह जो पाठ है, यह जो चैप्टर है नीति श्लोका, यह महाभारत के उद्योग पर्व से लिया गया है। तो दूसरा का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए तीसरा नंबर प्रश्न, नीति श्लोका पाठ के रचनाकार कौन है, यानी कि यह जो चैप्टर है इसको कौन लिखे हैं। तो आपको यह भी पता है कि यह चैप्टर को लिखने वाले का नाम है महात्मा विदुर, यानी तीसरा का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए चौथा नंबर प्रश्न कह रहा है कि नीति श्लोका पाठ में कितने श्लोक हैं। हम आपको कितने श्लोक का हिंदी में अर्थ बताए थे, तो यह भी आपको याद होगा कि इस चैप्टर में कुल दस श्लोक है, यानी चौथा का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए पांचवा नंबर प्रश्न कह रहा है कि विदुर किसके प्रश्नों का उत्तर देता है।
यानी कि इस चैप्टर में हम आपको सबसे पहले ही बताए थे कि धृतराष्ट्र कुछ प्रश्न पूछते हैं विदुर से और विदुर उसका समुचित उत्तर देते हैं। तो कौन प्रश्न पूछ रहे हैं? तो आपको पता है कि प्रश्न धृतराष्ट्र पूछ रहे हैं, यानी पांचवा का डी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए छठा नंबर प्रश्न कह रहा है कि विदुर कौन था? तो आपको पता है कि विदुर धृतराष्ट्र का एक मंत्री था, यानी छठा का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए सातवां नंबर प्रश्न कह रहा है कि विदुर नीति के रचनाकार कौन है? तो यह भी आपको पता है कि विदुर नीति के रचनाकार कौन है, महात्मा विदुर है, यानी सातवां का डी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए आठवां नंबर प्रश्न कह रहा है कि विदुर नीति किस ग्रंथ का अंश विशेष है, यानी कि यह कौन से ग्रंथ से लिया गया है। बस क्वेश्चन वही है, सिर्फ दूसरे ढंग से इसको पूछा जा रहा है कि कौन से ग्रंथ का अंश विशेष है। तो यह महाभारत का अंश विशेष है, इसलिए आठवां का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए नौवां नंबर कह रहा है कि अपयश को कौन मारता है। बताइए नौवां नंबर प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा? अपयश को कौन मारता है? तो आपको पता है कि विनम्रता जो होता है वह अपयश को मार देता है, इसलिए नौवां का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए दसवां नंबर प्रश्न है कि कैसे पुरुष सभी जगह सुलभ होते हैं, यानी कि कैसे पुरुष होते हैं जो सभी जगह मिल जाते हैं। तो यह भी हम आपको बताए हैं कि जो प्रियवादी होते हैं वह सभी जगह सुलभ होते हैं, यानी कि जो प्रिय बोलने वाले लोग होते हैं वह सभी जगह मिल जाते हैं, इसलिए दसवां का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए ग्यारह नंबर प्रश्न कह रहा है कि बिना बुलाए कौन आता है, बिना बुलाए कौन आता है। तो यह वाला चीज भी हम आपको बता चुके हैं कि जो मूर्ख लोग होते हैं वह बिना बुलाए भी चले जाते हैं, इसलिए ग्यारह का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए बारह नंबर प्रश्न है कि सभी जीवों के सत्य को जानने वाला कौन है, यानी कि कौन है जो सभी जीवों के सत्य को जानता है। तो यह हम आपको सबसे पहले श्लोक में ही बताए थे कि जो पंडित होते हैं वह सभी जीवों के सत्य को जानने वाले होते हैं, इसलिए बारह का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए तेरह नंबर प्रश्न कह रहा है कि बिना पूछे बोलने वाला कौन होता है। हम आपको बताए थे कि कभी भी बिना पूछे नहीं बोलना चाहिए, और जो बिना पूछे हुए बकबक बोलते रहता है वह मूर्ख व्यक्ति होता है, यानी तेरह का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि काम, क्रोध और लोभ किसके द्वार है। बताइए चौदह नंबर प्रश्न कौन सा जवाब सही होगा? काम, क्रोध और लोभ किसके द्वार है? तो काम, क्रोध और लोभ नरक के द्वार हैं, यानी चौदह का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए पंद्रह नंबर प्रश्न है कि धर्म की रक्षा किससे होती है। बताइए धर्म की रक्षा किससे होती है? तो आपको पता है कि हमेशा सत्य से ही धर्म की रक्षा होती है, इसलिए क्या हो जाएगा, पंद्रह का ए नंबर ऑप्शन सही होगा।
चलिए सोलह नंबर, नरक के कितने द्वार हैं? बताइए सोलह नंबर प्रश्न बहुत ही ज्यादा आसान प्रश्न है, लेकिन यह वाला प्रश्न पहले पूछा जा चुका है, इसलिए वीवीआई प्रश्न है कि नरक के कितने द्वार हैं। तो हम आपको बताए थे कि नरक के तीन द्वार हैं, काम, क्रोध और लोभ। इसलिए कौन सा जवाब सही होगा? सोलह का ए नंबर ऑप्शन। चलिए सत्रह नंबर प्रश्न बताइए कि विनय किसको मारता है? विनय कहने का मतलब विनम्रता होता है, तो बताइए विनम्रता किसको मारता है, विनय किसको मारता है? तो सत्रह का सही जवाब हो जाएगा कि विनय जो है वह अपयश को मारता है। सत्रह का कौन सा जवाब होगा? अपयश। ध्यान रखिएगा सत्रह का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अपयश मतलब बदनामी होता है, ध्यान रखिएगा। चलिए अठारह नंबर प्रश्न, आदमी को हमेशा किस मार्ग पर चलना चाहिए? बताइए आदमी को या फिर व्यक्ति को हमेशा कौन से मार्ग पर चलना चाहिए? हिंसा के मार्ग पर कि विद्या के मार्ग पर कि अहिंसा के मार्ग पर कि क्षमा के मार्ग पर? तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि व्यक्ति को हमेशा अहिंसा के रास्ते पर चलना चाहिए, अहिंसा के मार्ग पर चलना चाहिए। अठारह का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए उन्नीसवां नंबर प्रश्न है कि वंश की रक्षा किससे होती है? कुल या वंश की रक्षा किससे होती है? तो हम आपको बताए थे कि चरित्र से वंश की रक्षा होती है। उन्नीसवां का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। आप लोग यदि अच्छे तरीके से एक एक सब्जेक्टिव क्वेश्चन को देखे होंगे, पूरा हिंदी में अर्थ देखे होंगे, तो फिर एक एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब आप लोग बता पा रहे होंगे, क्योंकि ज़्यादा कठिन कठिन नहीं है, बहुत ही आसान आसान से प्रश्न है जो कि आपके परीक्षा में पूछे जाते हैं, और जो स्टूडेंट नहीं पढ़ के जाते हैं वह छोड़ के चले आते हैं। इसलिए आप लोग एक एक वीडियो को देखिए, हमेशा क्लास में अटेंड होइए, चाहे वह कोई भी क्लास हो। चलिए अगला नंबर प्रश्न हम लोग देखते हैं, बीसवां। कह रहा है कि काम, क्रोध और लोभ किसके द्वार हैं? बताइए बीसवां नंबर प्रश्न कौन सा जवाब सही होगा? काम, क्रोध और लोभ किसके द्वार हैं? तो काम, क्रोध और लोभ नरक के द्वार हैं, यानी बीस का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए इक्कीसवां नंबर प्रश्न है कि दोष कितने होते हैं? दोष हम आपको बताए थे कि व्यक्ति को छह दोष त्याग देना चाहिए। छह दोष कौन कौन सा है? निंद्रा, तंद्रा, भय, क्रोध, लोभ, आलस्य और दीर्घसूत्रता। हम आपको बताए थे कि जो व्यक्ति यह छह दोष को त्याग देता है वह जीवन में काफी आगे बढ़ जाता है। तो दोष कितने होते हैं? तो छह होते हैं। इक्कीस का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए बाईसवां नंबर प्रश्न है कि घर की लक्ष्मी कौन होती है? तो यह भी हम आपको बताए थे कि जो स्त्रियां होती है वह घर की लक्ष्मी होती है, यानी बाईस का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए तेईस नंबर प्रश्न है कि क्रोध से किसका नाश होता है? बताइए तेईस नंबर प्रश्न कौन सा जवाब सही होगा? क्रोध से किसका नाश होता है? तो ध्यान रखिएगा कि जो पराक्रम होता है उसी का नाश होता है। व्यक्ति कहता है कि हम बड़े पराक्रमी हैं, लेकिन जब वह ज्यादा क्रोध करता है तो उसका पूरा पराक्रम नष्ट हो जाता है, यानी तेईस का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए चौबीस नंबर प्रश्न है कि सुंदर आचरण से किसका नाश होता है? बताइए सुंदर आचरण से किसका नाश होता है? तो जो कुलक्षण होता है उसका नाश सुंदर आचरण से होता है। तो चौबीस का बी नंबर ऑप्शन सही होगा, आप लोग ध्यान रखिएगा।
चलिए 25 नंबर क्वेश्चन, किसकी रक्षा विशेष रूप से होनी चाहिए? क्रोध की, धन की, स्त्रियां की, शत्रु। तो शत्रु की रक्षा तो कभी नहीं होनी चाहिए, लेकिन स्त्रियां की रक्षा विशेष रूप से होनी चाहिए। 25 का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए 26 नंबर प्रश्न कह रहा है कि धृतराष्ट्र किससे प्रश्नोत्तर करता है, यानी कि जो धृतराष्ट्र है वह किससे प्रश्न पूछ रहा है। तो यह हम आपको सबसे शुरू में ही बताए थे कि इस चैप्टर में धृतराष्ट्र महात्मा विदुर से प्रश्न पूछ रहे हैं, यानी 26 का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए 27 नंबर प्रश्न कह रहा है कि प्रश्नोत्तर के रूप में कौन सा ग्रंथ है? बताइए कौन सा ग्रंथ है जिसमें प्रश्न और उत्तर हो रहा है? तो वह विदुर नीति है, क्योंकि विदुर नीति में ही धृतराष्ट्र प्रश्न पूछ रहा है और महात्मा विदुर उसका समुचित उत्तर दे रहे हैं। इसलिए प्रश्न उत्तर के रूप में कौन सा ग्रंथ है? तो विदुर नीति 27 का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए 28वां नंबर प्रश्न कह रहा है कि उत्तम शांति क्या है? बताइए उत्तम शांति क्या है? तो यह भी हम आपको बताए थे कि क्षमा करने से उत्तम शांति मिलता है, यानी 28 का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए उसी प्रकार से 29 नंबर प्रश्न कह रहा है कि नराधम या मूर्ख किस पर विश्वास करता है, यानी कि जो मूर्ख लोग होते हैं वह किस पर विश्वास कर लेते हैं? तो वह अविश्वासी पर भी विश्वास कर लेते हैं। हम आपको बताए थे कि जो व्यक्ति अविश्वासी पर भी विश्वास कर लेता है वह व्यक्ति मूर्ख होता है, इसलिए 29 का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए तीसवां नंबर प्रश्न, विद्या की रक्षा किससे होती है? विद्या की रक्षा किससे होती है? तो आपको बताए थे कि अभ्यास से विद्या की रक्षा होती है, योगेना विद्या रक्षते। हम आपको बताए थे विद्या योगेना रक्षते, ठीक है, विद्या योगेना रक्षते। तीस का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए इकतीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि सभी प्राणियों को जानने वाला कौन होता है? तो जो पंडित लोग होते हैं वह सभी प्राणियों को जानने वाले होते हैं, सभी गुण दोष को जानने वाले होते हैं, इसलिए इकतीस का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए बत्तीस नंबर, क्षमा किसे मारता है? बताइए क्षमा किसे मारता है? तो यदि आप बहुत ज्यादा क्रोधित हैं, बहुत ज्यादा गुस्से में हैं, यदि किसी को क्षमा कर देते हैं तो समझिए कि आपका क्रोध शांत हो जाता है। तो क्षमा किसे मारता है? तो क्रोध को मारता है। बत्तीस का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए तैतीस नंबर कह रहा है कि मृजया से किसकी रक्षा होती है? बताइए, जिसको उबटन भी बोलते हैं, इससे किसकी रक्षा होती है? यानी कि साफ सुथरा रहने से किसकी रक्षा होती है? तैतीस नंबर क्वेश्चन। तो आप लोग यदि साफ सुथरा रहते हैं तो उससे रूप की रक्षा होती है। तैतीस का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए चौंतीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि नीति श्लोका पाठ के आधार पर अविश्वासी पर विश्वास कौन करता है? बताइए अविश्वासी पर विश्वास कौन करता है? तो जो उधम लोग होते हैं, यानी कि जो मूर्ख लोग होते हैं, वह अविश्वासी पर भी विश्वास कर लेते हैं। तो चौंतीस का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए पैंतीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि हमेशा सुख देने वाला कौन है?
बताइए, हमेशा सुख देने वाला कौन होता है? तो आप लोग जानते हैं, या फिर आप लोग कहावत भी सुने होंगे कि विद्या का फल बैठा हुआ व्यक्ति खाता है, विद्या का फल बैठल खाए। आप लोग यह कहावत जरूर सुने होंगे। इसलिए 35 का कौन सा जवाब सही होगा? हमेशा सुख देने वाला विद्या होता है। 35 का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। इसलिए हम आपको बार बार बोलते हैं कि आप लोग कोशिश करिए, मेहनत करिए, इतना जी तोड़ पढ़ाई करिए कि आपको सफलता बहुत जल्द मिल जाए, क्योंकि यदि आप लोग पढ़ लेते हैं तो इसे कोई नहीं चुरा सकता है। दुनिया में जितने सारे भी चीज हैं, जितने सारे भी वस्तु हैं, सभी को पूरा संसार चुरा सकता है, दुनिया आपसे ले लेगा, लेकिन यदि आपके पास विद्या है तो उसे चाह कर भी कोई नहीं ले सकता है। और यदि आपके पास विद्या है तो आपको जीवन में कभी भी दुख नहीं होगा, कहीं पर भी आप रह करके आराम से कमा खा सकते हैं। इसलिए बोला जाता है कि हमेशा विद्या पर ध्यान देना चाहिए, विद्या को अपने पास लाइए। यदि माँ सरस्वती खुश हो गई तो माँ लक्ष्मी अपने आप खुश हो जाती है, यानी कि आपके पास विद्या आ गया तो पैसा आपके पास अपने आप आ जाएगा। इसलिए 35 का सही जवाब हो जाएगा कि हमेशा सुख देने वाला कौन होता है? विद्या होता है। चलिए 36 नंबर प्रश्न कह रहा है कि नीति श्लोका पाठ महाभारत के किस पर्व से लिया गया है? यहां पर कुछ छूट गया है, इधर भी था, ठीक है, किस पर्व से लिया गया है? तो बताइए नीति श्लोका पाठ महाभारत के किस पर्व से लिया गया है? तो उद्योग पर्व से लिया गया है। 36 का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए सैंतीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि महाराज धृतराष्ट्र के प्रश्नों का समुचित उत्तर कौन देते हैं? तो विदुर जी देते हैं, यानी सैंतीस का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अड़तीस नंबर, अपृष्टो बहुभाषते किस पाठ की उक्ति है? अपृष्टो बहुभाषते मतलब कि बिना पूछे हुए नहीं बोलना चाहिए, यह किस पाठ में बताया गया है? तो नीति श्लोका में बताया गया है, यानी अड़तीस का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए उनतीस नंबर कह रहा है कि परम तृप्ति देने वाली क्या है? बताइए परम तृप्ति देने वाली क्या है? तो विद्या परम तृप्ति देने वाली है। उनचालीस का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए चालीस नंबर प्रश्न बताइए कि अपनी उन्नति चाहने वालों को कितने दोष का त्याग कर देना चाहिए? तो हम आपको बताए थे कि जो व्यक्ति अपना उन्नति चाहते हैं, जो आगे बढ़ना चाहते हैं, उन्हें छह दोष का त्याग कर देना चाहिए: निंद्रा, तंद्रा, भय, क्रोध, लोभ, आलस्य और दीर्घसूत्रता। ध्यान रखिएगा, चालीस का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए इकतालीस नंबर प्रश्न, और इसके बाद एक प्रश्न और बच जाएगा, कुल बयालीस प्रश्न है। चलिए बताइए रूप की रक्षा किससे होती है? तो अभी हम आपको बता रहे थे कि मृजया से रूप की रक्षा होती है, यानी कि साफ सुथरा रहने से ही रूप की रक्षा होती है। इकतालीस का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। उसी प्रकार से सबसे अंतिम प्रश्न हम लोग देख लेंगे बयालीस नंबर कि आचार का हनन किससे होता है? बताइए आचार का हनन किससे होता है? तो आप लोग जानते होंगे कि जिसको कोई कुलक्षण बोलते हैं, जिसके पास बढ़िया आचरण नहीं होता है उससे आचार का हनन होता है, यानी कि अलक्षण से। ध्यान रखिएगा, बयालीस का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। तो कुल मिलाकर के इस चैप्टर में हम आपको बयालीस महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताए। यदि इस चैप्टर से परीक्षा में कोई भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा तो यही बयालीस क्वेश्चन में से कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा।
इससे बाहर का एक भी प्रश्न नहीं पूछा जाएगा, यह 100% गारंटी है। तो यदि आप लोग यह 42 प्रश्न को अच्छे तरीके से ध्यान रखते हैं तो समझिए कि आपका नीति श्लोका चैप्टर पूर्ण रूप से कंप्लीट हो गया, क्योंकि हिंदी में अर्थ बता ही दिए, सब्जेक्टिव क्वेश्चन बता ही दिए, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट करा ही दिए। तो अब यह चैप्टर आपका पूर्ण रूप से समाप्त हो गया और इसी के साथ आपका संस्कृत का आधा किताब भी समाप्त हो गया, क्योंकि संस्कृत में कुल 14 चैप्टर है, जिसमें 7 चैप्टर हम आपको आज कंप्लीट करा दिए। तो उम्मीद करते हैं कि यह पूरा चैप्टर आप लोगों को भली भांति समझ में आ गया होगा, किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं होगा। अच्छा, आप लोग जल्दी से कमेंट करके बताइए कि 42 में से कितने प्रश्न का सही जवाब आप लोग दे पाए हैं। जरा हम भी तो देखें कि कितने अच्छे तरीके से आप लोग हिंदी में अर्थ और सब्जेक्टिव क्वेश्चन को पढ़े थे, क्योंकि अच्छे तरीके से पढ़े होंगे तो जाहिर सी बात है कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूरा जरूर सही हुआ होगा। तो जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। बहुत सारे स्टूडेंट लाइव चैट में ही बता देते हैं, तो लाइव चैट में नहीं बल्कि कमेंट में करके आपको बताना है कि कितने प्रश्न का सही जवाब आप लोग दे पाए हैं। और यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के बीच शेयर कर दीजिए और जो भी स्टूडेंट चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे के भी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।